हलो फ्रेंज वेल्कम पेक टू मैं चैनल और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि नियोजित सिक्षक बिहार के जितने भी हैं वो 17 तारिक से हर्ताल पे हैं लेकिन जो माधिमिक सिक्षक थे उसमें सामिल नहीं थे तो 25 से माधिमिक सिक्षक भी हर्ताल पे जा रहे हैं जिससे नियो प्रदेश के करीब 6,000 माधिमिक और उच्चे माधिमिक इश्कूलों के करीब 40,000 सिक्षक पचीज फरवरी से हर्टार पर जाएंगे रभिवार को बिहार माधिमिक शिक्षक संग के अध्यक्स केदारनात पांडे वह महासचिप सत्रुग्न प्रशाद जीने 25 से विद्ध्यालेयों में तालावंदी और अनिश्चित कालीन हर्टाल की घोशना प्रेश कॉन्फरेंस कर दिये सात्वा पुनरिक्षित बेतनमान और सेवा सर्थ समेत अन्य लंबित मांगों को लेकर हर्टाल पर जाने की घोशना की गई है गोवर तरब है कि राजी के प्रारंबिक विद्ध्यालेयों में नियोजी सिक्षक शत्रफ फरवरिशे हर्टाल पर है रविवार को मादिमिक शिक्षक संग भवन में प्रेश वार्था के दौरान शत्रुग्न प्रशाद सीह ने घोशना की कि शिक्षक जनगनना पशुगनना मुल्यांकन समेत कोई भी सरकारी कारे नहीं करेंगे कहा कि मुख्य मंत्री से लेकर शिक्षा मंत्री और विभाग की अपर मुख्य सचीब तक को 15 पत्र दिये गए लेकिन बार्था तक की पहल नहीं की गई हाँ तो प्रिश वार्ता के दौरान शत्रुग्न प्रशाद सी बोले हैं कि शिक्षक ना पसुगनना करेंगे ना जनगनना करेंगे और नहीं मतलब कोई भी सरकारी कारे में हिश्चा नहीं लेंगे और साथ ही इन होने कहा है कि मुख्य मंत्री से लेके शिक्षा मंत्री शिक्षा सचीब मुख्य सचीब सबको पत्र दिये गए लगभग 15 पत्र लेकिन फिर भी कोई बार्ता करने तक का पहल नहीं किया तो आईए लिखते हैं विधायकों के समर्थन के बारे में 50 विधायकों का शमर्थन 50 विधायकों का शमर्थन मिला है अध्यक्ष के दारनात पांडे ने दावा किया कि हमारे अंदोलन को 50 विधायकों ने शमर्थन किया है संग को पत्र लिखकर समर्थन देने वाले में कई विधायक स सरकार द्वारा की गई कारवाई का भी पुर्जोर विरोध करते हैं और सरकार ने जो नियोजी शिक्षकों पर कारवाई किया है या करवाई कर रही है उनका भी विधायक लोग पुर्जोर विरोध करते हैं तो यह बहुत अच्छी बात है कि विधायकों का समर्थन मिल ला है आगी देखते हैं कि शरकार आखिर करती क्या है तो जो भी लोग चैनल पर नए है चैनल को सब्सक्राइब करके वेल बटल को जरूर दबाले ताकि जब भी मेरा नए वीडियो आएगा नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगा और पचीस तक योगदान देने वाले शिक् सब्सक्राइब करते हैं नहीं की जाएगी हरताल पर गहे हुए जितने भी शिक्षक है अगर पचीस फरवरी तक वे अपनी स्कूल में योगदान दिर देते हैं तो उन पर कोई अनुशास निकरवाई नहीं की जाएगी ऐसे सिक्षकों की हर्ताल की अबधी को भी नियम अन परिक्षा में बड़ी शंक्या में नियोजी शिक्षक बिक्चन कारे कर रहे हैं, शिक्षकों की हर्ताल के कारण इस स्कूलों में पिछले च्छाद ही से पढ़ाई ठप है, डियो डॉक्टर विवल कुमार डीप्यो अस्थापना अब्दुलसलाम अंसारी ने कहा है कि शबी परिक्षा 24 को खत्म हो रही है, बली शंक्या में नियोजी शिक्षक की स्कूल में योगदान देंगे, और अगर इन शिक्षकों के साथ किसी तरह का दुर्वे भारत पाउने बिद्ध्यालेज आनिश रोका गया, तो ऐसे शिक्षकों पर अनुशाशनिक और कानूनी करवा है कि जितने भी सिक्षक जो उसमें थे, परिक्षा ड्यूटी में थे, और अगर इस्कूल में ज्वाइन कर लेते हैं 25 तक तो उन पर कोई कारवाई नहीं की जाएगी, और साथ ही उस सारे सिक्षकों से कह रहे हैं कि पढ़ाई 6 ठप है, तो आप लोग जाके ज्वाइन कर अगर आप लोग ज्वाइन कर लेते हैं तो आप लोग पर कोई कारवाई नहीं की जाएगी, तो चलिए, आगे के अपडेट से में आप लोगों को अपडेट करूंगी, जो भी लोग चैनल पर नहीं है, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में वेल वाटन को प्रेश करना बिल्कुल नहीं भूले, क्योंकि जब अब वेल वाटन को प्रेश करेंगे, तभी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन से पहले आपके पास पहुचेगा वीडियो पस्चंद आया है, तो लाइक करें और हमारे साथ बने रहे वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत अबनिवाद